आज छोटी होली मनाई जाएगी छोटी होली के दिन होली का देहन किया जाता है होली का तोहार होली का देहन के साथ ही शुरू होता है होली का देहन के बिना होली का तोहार नहीं मनाया जा सकता फागुन पुर्णिमा तिथी पर रात्री के शुब समय में होलिका की अगनी प्रजवलित करते हैं इस साल होलिका पूजन और देहन का शुब महुर्थ 17 मार्च 2022 की रात 9 बच कर 6 मिनट से 10 बच कर 16 मिनट तक है यानि होलिका देहन के लिए वक्त केवल एक घंटे 10 मिनट का है इस दोरान भद्रा की पुंच रहेगी जिससे हानी की आशंका नहीं रहती है वहीं भद्रा के कारण हुलिका देहन के शुब महुर्थ को लेकर असमंजस की इस्थिती भी बनी होई है जो दिशाचारियों के मताबिक फागुन पूरी मती थी 17 मार्श को दोपहर 1 बच कर 29 मिनट से प्रारम होगी और 18 मार्श को दोपहर 12 बच कर 47 मिनट तक समाप्त होगी भद्रा प्रारम होगा 17 मार्श को दोपहर 1 बच कर 2 मिनट से और 17 मार्श को देद रात 12 बच कर 57 मिनट पर इसका समापन होगा ऐसे में हुलिका देहन का शुब महुर्द 17 मार्श को रात 12 बचकर 57 मिनट के बाद से ही कहा जा रहा है हुलिका देहन के दिन गज केसरी योग बन रहा है इस दिन चंद्रमा और भस्पती के योग से गज केसरी योग का निर्मान हो रहा है ये शुब फल्दाई होता है हॉलिका देहन बुराई पर अच्छाई की जीत के पर्व के रूप में मनाया जाता है हॉलिका देहन से आसपास की नकरात्मक शक्तियों का नाश होता है घर की नकरात्मक टादूर करने और परिवार के लोगों पर से बलाओं को समाप्ट करने के लिए सबसे पहले विधी विधान के साथ होलिका की पूजा की जाती है होलिका देहन की पूजा के लिए एक नारियल ले इसे अपने और परिवार के लोगों पर साथ बार वार ले होलिका देहन की अगनी में इस नारियल को डाल दे और साथ बार होलिका की परिक्रमा करके फिर जल जड़ाएं और मिठाई का भोग लगाएं होलिका देहन की पूजा का विशेश पुरानिक महत्व है मानता है कि देहन से पहले होलिका की पूजा बहुत शुब फल्दाई होती है इससे आपके ग्रह दोश दूर होते हैं घर की सुख सम्रिधी के लिए होलिकी पवित्र भस्म को घर में रखे होलिका देहन की भस्म को रोगियों के शेरीर पर लगाने से रोग दूर होते हैं मानता है कि होलिका देहन के दिन ही स्वेम को भगवान मान बैठे हिर्णा कश्यप ने भगवान की भगती में लीन अपने ही पुत्र प्रहलात को अपनी बेहन होलिका के जरीए जिन्दा जला देना चाहा था लेकिन भगवान ने भगत पर अपनी कृपा की और प्रहलात के लि सबसे सिध्रातरी माना जाता है। इस रात्री में ग्रहनशत्रों की इस्थती कुछ ऐसी रहती हैं कि इस रात्री में किये गई उपाएं अनेक संक्टों का नाश कर देते हैं लेकिन ये सारे उपाएं जोतिश आचारीों के मार्गतर्शन करने चाहिए।